तो दोस्तो आज एक पहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो लेकर हो आज का जो फीडियो है बैसिकलिए प्रेस्टूल के उपर है तो प्रेस्टूल में आप देख पाओगे जैसे मेरे यहां पर कॉंटेंट है बैंड एलावेंस और स्प्रिंग बेक बेलू यह कैसे निकालते है कि आपको सिखाऊंगा इसमें आपको स्टूल में परखाऊंगा जो भी कि बेंड प्रेस्टीक होती है जो है उसकी कैसे हम निकालते में इसको आपको कैलकूलेसं के साथ निकालना बहीं सेखाऊंगा उसके थरू आपको मैं एक्जाम्पूल करेंगे उसको हम वेकि कडिखाऊएंगी कि आत कि लिखा zac स्टार में करें उसको वे स्ट और इसमें करांगा आपको गड़लु 7 तो आपो असके निए सेलिखने हैं है तो सब से पहले हमशन करते है जो भी मेरा स्प्रिंग में करते हैं पराल सिरे के साथ कौन कोशने करना पड़ेगा यह ज़्यादा होगा तो कौन काम होगा इसकी पेरामेटर किसके साथ डिपेंड करते तो पुछ इस आप सब को समझना है तो यहां पे जैसे हम स्प्रिंग डेखते हैं एक मेटल पी जनरली ओपें सब लाइटल आप्टर बेंडिंग जब आप किसी भी मेटल कॉंपोनेंट हो किसी भी पीस हो जैसे आप बेंडिंग करते हो उपर से पांच सला आते हो तो बेंडिंग के बाद इस लाइटली ओपें अब होता है देखारो आप यहां पर थीटा वाइन होता है जो यह इनश्टिक जो यह elastic recovery होता है ना जो यह recovery होता है जो elasticity होती है यह इस recovery को हम बोलते है spring bag ठीक है इसको हम बोलते है spring bag और जो आपके spring bag है ना यह basically increase होता है किसके उपर अगर आपकी tensile strength होते है जो metal की वो अगर जादा होता है तो आपका spring bag value है वो भी बढ़ जाएंगे अगर इसकी band radius जो आपका जो band angle जादा होंगे तो आपकी spring bag value भी जादा होंगे तो basically यह था आपकी spring bag के ओपर तीक है यहाँ पर आप किसकी किसकी parameter यार रखना है आपको जो जो metal आप यूज करते हैं उसकी tensile strength आपको सही है इसकी band radius सही है band angle सही है band radius band angle आपको मिल जाएंगे आपको बस सही है tensile strength तो tensile strength की कौन सी metal का कितना tensile strength है उसकी ओपर में आलग से आपको PDF शेयर कर दूँगा उसके बाद आते हैं हम band allowance बहुत important हो सबसे पहले अग आपका आर्क लेंद है यह जो नूट्रिल एक्सिस कौन से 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 आपका एक्सिस दॉट डॉट डॉट लाइन जा रहा है न इसको बोलते हम नूट्र नूट्रिल लेक्सिस तो इस देखो बैंड अलवांस क्या होता है क्यों डालते हम band allowance क्योंकि band यहां पर देखो you will need to add the actual in order to get the flat pattern to cut the actual size अगर कोई अगर आप band allowance नहीं देते हो जब आप उसको flat pattern करते हो तो उसमें कितना आपका allowance है वो आपको add करना पड़ेगा अगर उसको जब काते हो तो आपको इसको बैंड यहां पर देखो कि यहां पर रेडियस होता है अगर यहां पर मैं आपको रिखाऊंगा यह मेरा रेडियस जो है इस रेडियस को बोलेंगे हम बैंड रेडियस इसको हम डिफाइन करेंगे आर से यहां पर हम देख पार हो ठीकिए यहां पर मेरा अलफा है अलफा जो है ना यह आलफा जो है मेरा बैंड एंगल है कितना रिगरी का एंगल है कुछ बहुत हो आपको मैं सारा formula बगार दूंगा कुछ भी एंगल हो उसको जाइब रिण पर निकल सकते हो ठीक है जो यहां पर मैं यहां पर देखो मैं आपका आलफा यूज कर रहा हो यहां पर लेकिन यह रेडियन पर निकलना पड़ेगा इसको आप एंगल में करोगे इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा वह मैं प्रताऊंगा अभी आग होता है अगर आपको सिकनेस 3 mm से कम है या 3 mm से कम मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मुझे यह फ्यूल्टिकल experience है मुझे जहां पर मैं ठीकनेस 3 mm से कम होता है तो उसकेस में 0.3 लेता हूँ अब 0.3 में कैसे ले रहा हूँ यहां पर आपको देखो यह होता है इंटू 3, 6 हो गया तो 6 है अब के देखो यह बरा है के में बरा होगा यह कम होगा तो यहां पर आपको इस भेलू डाल के आपको पता लग जाएगा यह सोता है कि बरा है ठीक है फिससा आपको आपको के फेक्टल नगालना पड़ेगा और यहां पर यह जैसे पहला फॉर्मू तो इसमें आपको ध्यान रखना है यह जो के ना यह को आपका नहीं होगा यह आपका यह रेडिएस यह सोगे अगर मानलों मैरा रेडियस इन है तो यहाँ पर हो जाएगा और मैराव हो जाता है तो यहाँ पर 0.5 लेंगे तो इस साथ से आपको इसको आपको निकाल सकते हो कि अम आपम नेक्च स्लाइट की ऊपर तो अब देखो यहां पर एक मैरा करके कर दिखा हूँगा आपकोि कैसा Aujourd' लो मेरा रेडियस दो है ना कितना है 3 mm का रेडियस है यहाँ पर अलफा है मेरा कितना है 90 डिगरी तो यहाँ पर हम दालेंगे 90 डिगरी stress factor कि कितना देंगे यहाँ अब मुझे नहीं पता क्योंकि मुझे हाँ निकालना पहरेगा है तूंटा निकालना है तो मैं क्यासे निकालूंगा आपको देखना यह है तू मतला यहाँ पे इसको आपको डाल दो आपको जाओगे इसको आर कर देता हो यहां पर मैं इसकोology अगर मैं यहां है कितना है उल्ह Sun कितना है और यहां पर तीन आगें सब्सक्राइब करेए इस अब सब्सक्राहं करे जिते हैं कि दिगरी में है इसको ऐसकर यहां पर लोगा तो यह वाला फोर्मुला आपको यहां पर आपको यहां से मिल गया है इंटू टिकनेस तो यहां पर इसको माल्टिप्लाइ करते हो ना तो आपको यह मिल जाएगा ठीक है यहां पर मैंने अल्रेडी करके रखा हो आपको में रिखा देता हो 90 इंटू 3.14 में 1.4 ले रहा हो ठीक है यहां पर 1.4 के साथ कुछ और आएंगे बाद में और कुछ जिजित बगरा है ठीक है डिवाइड बाई 180 रेडियन में कॉनबर्ट कर दिया क्या ह है 1.57 है 1.57 ठीक है 0.33 इन्टू 3 इन्टू 3 प्लास 3 ठीक है इन्टू 1.57 उसको हम माल्तिव लेगर देंगे कितना होगा 6.2643 लेकिन यहां पर जो पाई के जो फेलू होती है 3.14 पॉइंट सम्थिंग उसके बाद जो कुछ दिजित होता है ना वो हम जो दिजित से हैं यहा इस व्हेंन फेलू हुंगे ना तो इसको आपको कितना डलना परेगा 6.27 ही दलना परेगा ठीक है तो यहां पर हम कुछ बेलु को हाना पर हटा दिया है तो हम अप्रोफिमेट को लेंगे 6.27 लेंगे जहांपे 5 के ऊपर होंगे ना इसको 7 में हम बढ़ कर लेंगे clear तो यहा यह जो लाइन के वेलू है ना यह होगा 6.27 अब मुझे तोटल फ्लेट लेन निकालना है ठीक है तोटल फ्लेट लेन निकालने के लिए फॉर्मूला होता है लेकिन मुझे आपको यह जो वेलू जैना उसके इसाफ से शॉप्टर में बना के दिखाना है तो सबसे पहले मैं क् आपको हता देता हो इसको मैं सबसे पहले हाता देता हो हता देने के बाद जहां पर मैं एक स्कैसलोंगा मैं यहां पर sketch लूँगा sheet metal पर आँगा मैं sheet metal पर आने की बाद मैं यहां माले doing a sketch है सकेष हम किया है कि 65 मिने के लिए में क्या करई गां यहां पर सबसे पहले जो है ठ्थिक है यहां पर क्निव लूँगा मैं new लेने की बार मैं सबसे पहले किस में आए प में कि वहाँ हऊँगहाऊ मैतने तो आप सरी हुंगे आप सीट मैतने पर आयव सब से पहले हो सी में पर जाके यहाँ लेना है है क्याइस लेने की वड़ल आपको से पंद आए यहाँ पे हम एक क्या है एक हम या उने यहां पर distrag पासाब का दाल देना है और यहां पर दाल देना है थिक नैस कि मैं Rider तक मुझे मिल गया है तो यहां पर कितना होगा यह तीकने से यहां पर जा यहां पर करेंगे इसको हम सिंपली यहां पर करने की बाद मेरा यहां पर फ्लैंज आ गया यह ट्रिंटीफाइब में लेना है इसको हम फिर जो है इसको मिजार करके डिखाएंगे आपको में दिखारोंगा जैसे दाइग्राम पर जाओगे आपको आपने हैं आपको से बनाना पड़ेगा आप देखोगे ना तैकल नहीं होना है जहां से बना है यहाँ पे डिकता है अगर यहाँ पे यहाँ रखेशाफ सर्फ जालना है तो भी ऑफ्शन सप्टर में भी है यहाँ टोटल ले रखाओ लेकिन यहाँ पे मैनने रेडियास नहीं कि यहाँ लेगे। आ लेकुर कोला हुए उश्यका इस दिफौलयेस सु APP है लाइन 25ी है आपका यहाँ घूर्ण сам प्रेक्टिकली दिखा रहे हूं जिसको भी क्लाज बगदा जोइन कर सकते हैं आप भी 25 है इसी तरीके से मैं प्रेक्टिकली सीजिए चिखाता हूं अब देखुए आपका बन गया इसकी जो 20 में से यह जो शेंटर में से जो लाइन जा रहे है वो आपका बैंड अलावेंच ह अब इसको अगर मैं खोल के दिखाता हूं इसको अगर मैं दिखांगा आपको यहां में डिखांगा इस चंतर से चंतर से यह कितने का बन के आरा 6.2 6.27 हम मान लेते हैं 6.27 जो है यह बनके आएगा यहां पर क्यों बनके आएगा 3.14 के बाद भी कुछ दिजिट है इसको भी आपको वो दिजिट चलना बढ़ेगा तो यहां पर हम बात करते हैं इसकी टोटेल लेंड की तो यहां पर आप देखोगे कितना बनके आता है यहां देख पार है तो यह जो है अपका actual length है यहां से माइनस कर दोगे यहां से माइनस कर दो भी मिल जाएगा यह cm3.27 से अगर इसको माईनस कर दोगे तिक है यहां पर सेथ्बेग वाला लाइन है तिक है तो दोस्तों इस पे और एक बात समझना है जैसे आपका यहां पर 6.27 के आ रहा है तो यहां पर देख पाऊगे यहां पर 25 है और जो रेडियास है यहां पर पर 3 करे लिएसरे थिखने आपका 3 है तो अगर यहां पर जैसे मेरा 25 में अगर रेडियास मायनस कर देता ओं तो कितना हो जाता है 22 मेरे यहां तक हो गया ठीक है यहां थिकने भी 3 mm है तो 3 mm मुझे थिकने जो है और मायनस करना पड़ेगा तो यहां पर मैं होना सही है अगर मैं उसीस को देखता हुँ तो सौर में देखता हुँ तो यहां पर यहां पर आप देखोगे जैसे मैंने पाइफ गएया कपार लेटटटब तो यहां तक मुझे कोई डिक्कट नहीं मैंने आपको यहां पे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर हता देता हूँ यह जो लेंड बन के आ इस लाइन से इस लाइन तक डिस्टेंस उनीश एम आना से इसको भी हम क्रोस बेरिफाइए कर लोगा इस पॉइंट से पॉइंट यह देख पार हूं कितना आमें आ रहा है जो मेरा केल्कुलेशन से जो शिजर से मैं बना रहा हूं यह परफेक्ट तो कहीं पर कोई शिजर का बनाना हो गए उसको फिर में इंप्लेमेंट करना पड़ेगा जो भी क्लास बगारा जोइन करना है तो नंबर मेंशन ने वहां पर जाके आप कर सकते हैं कि बहुत कुछ समझार और आपको बना के दिखा दिया है इस तरीके से आप कोई भी शिजर करना हम निकल सकते हो सारा पेरामेटर से निकलना होता है आपको मैंने दिखानने का यह है क्योंकि दिखो यहां पर अगर आपको बोलेंगे कि यह माइनस कर दो जो आपका यह जो बन बनके आ रहा है इसको अगर माइनस कर दो गें तो आपका कि इसको आपके वी माइनस करके आप इसकी लेंड निकल सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही है मिलके नेक्स वीडियो में तब तक टेक्ट बाइब